हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे सिक्स दिसंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। कह सकते हैं दोस्तों अभी तो डेफिनेटली मेन बोर्ड आईपीओ नहीं आने वाले हैं, लेकिन तेरह तारीख से मेन बोर्ड आईपीओ भी आपको स्टार्ट होता हुआ देखने को मिलेगा और लगातार आईपीओज की आपको मैं कह सकता हूँ भरमार सी देखने को मिलेगी, because एक साथ काफ़ी सारे आईपीओ ओपन हो सकते हैं। इस तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है जो डेफिनेटली आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा। बाकी आठ तारीख से एक इंपॉर्टेंट आईपीओ ओपन होने वाला है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो दोस्तों सबसे पहले तो DOMS IPO की बात करेंगे जो ओपन होने वाला है, जो एक नया मेन बोर्ड आईपीओ है जो तेरह तारीख से ओपन होगा, पंद्रह तारीख तक ओपन रहेगा। अभी तक दोस्तों ज़रूर इसकी प्राइस बैंड रिलीज़ नहीं की गई है, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन ये आ रही है कि कंपनी दोस्तों आज प्राइस बैंड अनाउंस कर सकती है, यानी आज हो सकता है कि देर रात तक कंपनी बता दे कि प्राइस बैंड क्या होने वाला है, तो वो पता हमको चल जाएगा कि कंपनी क्या प्राइस बैंड लेकर आने वाली है। तो डेफिनेटली उसका वेट हो रहा है, बट मेजरली माना यही जा रहा है दोस्तों कि प्राइस बैंड साढ़े चार सौ से छः सौ रुपये के अंदर आना चाहिए। उससे फिर ज़्यादा अगर ऊपर आता है तो महंगा हो सकता है ये आईपीओ, नहीं या वैल्यूएशन थोड़ी सी एक्सपेंसिव हो सकते हैं। Let's see कितने पे कंपनी अपना आईपीओ लेकर आती है। बाकी बारह सौ करोड़ का दोस्तों इस आईपीओ का साइज़ है, पूरा का पूरा मतलब पूरा का पूरा बारह सौ करोड़ का है, लेकिन उसमें से कुछ पोर्शन फ्रेश इशू है जो साढ़े तीन सौ करोड़ का, बड़ा पोर्शन जो है वो ऑफर फॉर सेल का, यानी साढ़े आठ सौ करोड़ का, यानी एट फिफ्टी करोड़ तो कंपनी के पास नहीं जाएंगे, लेकिन मात्र साढ़े तीन सौ करोड़ कंपनी के पास आपको जाते हुए नजर आएंगे। B S E N S E दोनों पर इसकी लिस्टिंग होने वाली है। इसमें seventy five percent shares Q I Bs के लिए रखे गए हैं, टेन परसेंट रिटेलर्स के लिए रखे गए हैं और फिफ्टीन परसेंट एच एन आईज के लिए रखे गए हैं। अगला दोस्तों आईपीओ जो ओपन हो सकता है DOMS IPO की डेट्स के बिल्कुल नज़दीक, उसका नाम है SURAJ ESTATE DEVELOPERS। तो ये दोस्तों आईपीओ जरूर हो सकता है बहुत जल्द ओपन, इस तरह की इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है। अभी तक डेट जरूर फाइनलाइज नहीं की गई है, बट मोस्टली ये भी ओपन हो जाएगा। पाँच रुपये की इसकी फेस वैल्यू है। टोटल इशू साइज चार सौ करोड़ का इस आईपीओ का रखा गया है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू होने वाला है, यानी फोर हंड्रेड करोड़ का फोर हंड्रेड करोड़ फ्रेश इशू रहेगा। बुक बिल टाइप का आईपीओ, लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होगी। इसमें फिफ्टी परसेंट दोस्तों रिजर्वेशन रखा गया है क्यू आई बीज़ के लिए, थर्टी फाइव परसेंट रखा गया है रिटेलर्स के लिए और फिफ्टीन परसेंट रखा गया है एच एन आईज़ के लिए। जी हाँ, तो बिल्कुल ये SURAJ ESTATE DEVELOPERS का आईपीओ ओपन हो सकता है। बेसिकली कंपनी एक रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो फोकस करती है best in class collaborations and client assurance के अंदर। कंपनी का ऑलमोस्ट पैंतीस साल का एक्सपीरियंस है और ठीक ठाक कंपनी है। ज़रूर हम बात करेंगे इस बारे में डिटेल में जैसे ही सारी इन्फॉर्मेशन रिलीज कर दी जाएगी। एक और दोस्तों मेन बोर्ड आईपीओ जो इसी महीने ओपन हो सकता है उसका नाम है आइनॉक्स सीवीए। जी हाँ, आइनॉक्स सीवीए दोस्तों अपना आईपीओ लेकर आ सकते हैं दिसंबर में। इस तरह की खबर निकल के आ रही है because उनको एनओडी मिल चुकी है सेबी से। अब डेफिनेटली देखिए नाम आइनॉक्स का सुनते हैं तो क्या कोई ये थिएटर चेन है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये एक अलग आइनॉक्स है और वो अलग आइनॉक्स है। तो दोस्तों कंपनी करती क्या है? कंपनी का दोस्तों कारोबार है क्रायोजेनिक टैंक्स का। जी हाँ, ये क्रायोजेनिक टैंक्स आपको दिख रहे हैं, इसका दोस्तों कंपनी का काम है और कंपनी दिसंबर के अंदर ही अपना आईपीओ ला सकती है। इस तरह की एक्सपेक्टेशंस बाजार लगा के चल रहा है क्योंकि इनको क्लियरेंस मिल चुकी है सेबी से। ये दोस्तों कंपनी ने, कंपनी के मैनेजमेंट ने बताया था पाँच दिसंबर को। दोस्तों कंपनी जो है वो पैसा लाने वाली आईपीओ, मतलब आईपीओ से पैसा रेस करेगी थ्रू ओनली ओएफएस। यानी ये इंपॉर्टेंट बात है कि कोई भी फ्रेश इशू नहीं होने वाला है, ये पूरा का पूरा ओएफएस रहेगा। अराउंड 22.11 मिलियन शेयर्स जो है वो कंपनी अपने लाने वाली है इस आईपीओ के तहत। प्रमोटर्स अपना स्टेक बेचते हुए नजर आएंगे। तो कंपनी से पूछा भी गया कि सिर्फ ओएफएस लाने का आपका विचार क्यों है, तो कंपनी ने कहा कि हमको कोई पैसों की ज़रूरत नहीं है, बस कंपनी को मार्केट में लिस्ट करवाना है। इसलिए दोस्तों कंपनी का आईपीओ लेकर आए हैं। बाकी ठीक है, अच्छी कंपनी है ये, अच्छा आईपीओ हो सकता है। जस्ट इंपॉर्टेंट यही कि वैल्यूएशन कंपनी के कैसे रहते हैं। अगर अच्छे वैल्यूएशन रहे तो नो डाउट ये एक बहुत हिट आईपीओ भी माना जा सकता है। खास बात इस कंपनी की यही है कि जो ये कारोबार करते हैं वैसा कारोबार ज़्यादातर कोई कंपनीज करती नहीं है और स्पेसिफिकली कोई भी लिस्टेड पीयर तो है ही नहीं इनका। तो ये भी अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है क्योंकि दोस्तों कंपनी का कोई लिस्टेड पीयर नहीं है, तो जब कंपनी अपना आईपीओ का प्राइस अनाउंस करेगी तो वैल्यूएशंस किस हिसाब से लेकर आएगी, ये क्वेश्चनेबल थिंग हो सकती है। Because क्यों कह रहा हूँ मैं ऐसा कि देखिए जब कंपनी कोई फ्रेश इशू लाती है ना तो कंपनी थोड़ा सा सोच समझ कर आती है, because company को एट the end पैसे की ज़रूरत है। लेकिन जब भी कोई कंपनी ओएफएस लेके आती है तो ओएफएस में माना ही जाता है कि जो वैल्यूएशंस होते हैं वो डेफिनेटली हाई होते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है कि इसका वैल्यूएशन क्या रहेगा, कैसा रहेगा, ये अपने आप में एक अजीब सा क्वेश्चन है क्योंकि किसी को पता नहीं है कि कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो सही कौन सा रहने वाला है। मार्केट खुद ही जज करेगा, वो तो हमको देखने को मिलेगा जब इस आईपीओ का अनाउंसमेंट हो जाएगा। बट मोस्ट लाइकली ये एक नया मेन बोर्ड आईपीओ है जो इसी महीने के अंदर ओपन हो सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों एक ऐसे में आईपीओ पे जो ओपन होने वाला है आठ तारीख से बारह तारीख के बीच में। नाम है ACCENT MICROCELL. 133 से 140 रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। 1000 शेयर आपको मिलेंगे एक लॉट के अंदर। कुल मिलाकर इस आईपीओ का इशू साइज 78.40 करोड़ का है, जिसमें से पूरा का पूरा ये फ्रेश इशू है। लिस्टिंग कहाँ पर होगी? Only on national stock exchange जो एनएसई पे है। याद रखिएगा एक एसएमई इशू है तो सिर्फ एक ही एक्सचेंज पर लिस्ट हो सकता है और ये आठ तारीख से ओपन होने वाला है ये इशू। इसके अंदर फिफ्टी परसेंट क्यू आई बीज के लिए रखा गया है पोर्शन, पैंतीस परसेंट रिटेलर्स के लिए रखा गया है और पंद्रह परसेंट एच एन आई के लिए रखा गया है। ACCENT MICROCELL दोस्तों सात तारीख को इसकी एंकर बिड भी चालू होगी और ऑलमोस्ट मान सकते हैं कंपनी बाईस करोड़ के आसपास रेस कर लेगी अपना एंकर इन्वेस्टर से, जो ओवरऑल एक बनता ही है। तो let's see कि कितना बढ़िया कर पाता है। बट नो डाउट इस इशू को लेकर काफ़ी बाजार में हलचल है क्योंकि अच्छी कंपनी है, बट अगेन क्योंकि एसएमई है तो मैं आपको यही कहूँगा थोड़ा सा कंपनी के बारे में ज़रूर रिसर्च करें पैसा लगाने से पहले। एक और एसएमई आईपीओ दोस्तों जो ओपन हो सकता है वो है एसजे लॉजिस्टिक्स। जी हाँ, बारह से चौदह तारीख के बीच में ये आईपीओ ओपन हो जाएगा। एक सौ इक्कीस से एक सौ पच्चीस रुपये का इसका प्राइस बैंड है। वन थाउजेंड शेयर्स मिल रहे हैं एक लॉट के अंदर। कुल मिला के इस आईपीओ का इशू साइज 48 करोड़ का है और ये भी पूरा का पूरा फ्रेश इशू होने वाला है। इसकी भी लिस्टिंग कहाँ पर होगी? Only on NSE national stock exchange पर। बाकी पचास परसेंट इसके अंदर क्यू आई बीज का पोर्शन है, पैंतीस परसेंट रिटेलर्स का है और पंद्रह परसेंट एच एन आई का पोर्शन रखा गया है।
अब बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट पे। तो ग्रे मार्केट में डॉम्स की ग्रे मार्केट रेगुलरली इंक्रीज हो रही है, अब करीबन थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ तक पहुंच गई है। सो नो डाउट देखिए इसकी ग्रे मार्केट जिस तेज़ी से बढ़ रही है अपने आप में एक बहुत ही बढ़िया साइन है। बट नो डाउट देखिए कंपनी की वैल्यूएशन आने दीजिए, प्राइस आने दीजिए, फिर सही देखा जाएगा। याद रखिएगा तेरह तारीख से आईपीओ ओपन होने जा रहा है। एस जे लॉजिस्टिक्स, जैसे मैंने कहा प्राइस बैंड आ गया है, तो ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट चल रही है, यानी पचास रुपये के आसपास ग्रे मार्केट चल रही है। बारह से चौदह तारीख के बीच में याद रखिएगा ये इशू ओपन होने वाला है। अगला है ACCENT MICROCELL. सो ये जैसा भी आपको ने बताया वन फोर्टी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, ऑलमोस्ट एटी फाइव परसेंट करीबन ग्रे मार्केट है। तो नो डाउट ग्रे मार्केट काफ़ी दमदार है, काफ़ी शानदार है। अब ये देखना है कि दोस्तों कितना बढ़िया ये कर पाता है। बाकी नो डाउट इसके अंदर पैसा अच्छा खासा आएगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन अगर आप लगा के चल रहे हैं तो बिल्कुल गलत नहीं है। अगला है दोस्तों शीतल यूनिवर्सल। आज इस आईपीओ का आखिरी दिन है। अगेन ये एक एसएमई इशू है और ऑलमोस्ट एक सौ इक्यावन गुना बढ़ चुका है। आ, मुझे लगता है कि दोस्तों जब इशू एक दो रहते हैं एसएमईज के अंदर तो लोग सब में पैसा लगाते हैं। वैसे तो मेरे हिसाब से सत्रह परसेंट ग्रे मार्केट है तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, बट ठीक है अब लगा रहे तो क्या कर सकते हैं। अगला है ग्राफिसैट्स। करीबन दोस्तों इस आईपीओ को तीन गुना सब्सक्रिप्शन, चार गुना सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ, कुछ खास नहीं था, लेकिन इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन आप करके चल सकते हैं कि इसका अलॉटमेंट आज ही आ जाए और हो सकता है कि आठ तारीख तक लिस्ट भी हो जाए। वैसे तो अलॉटमेंट आठ तारीख को बता रहे हैं और तेरह तारीख को लिस्टिंग बता रहे हैं, बट आज भी हो सकता है। मराइन ट्रांस, ये भी दोस्तों इशू बंद हुआ था कल और ओवरऑल थर्टी थ्री टाइम subscribe हुआ, ग्यारह गुना के आसपास, साढ़े ग्यारह गुना के आसपास अभी बारह परसेंट सब्सक्राइब, सॉरी बारह परसेंट अभी इसकी करीबन चल रही है दोस्तों ग्रे मार्केट, बट ठीक है कुछ खास नहीं है। वैसे तो इस आईपीओ का अलॉटमेंट भी आज आ सकता है, लेकिन अगर ऑफिशियल माना जाए तो आठ तारीख को आना चाहिए या फिर आज भी आ जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आज वैसे दो S M Es I P O list भी हुए तो उनके बारे में बात करेंगे। नेट एवेन्यू टेक्नोलॉजीज दोस्तों इस आईपीओ का अलॉटमेंट मेजरली मेजरली आ ही गया है, तो आपको पता चल चुका होगा कि आपका अलॉटमेंट मिला है कि नहीं मिला है। बाकी इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी सात तारीख को और बिल्कुल बहुत दमदार लिस्टिंग होने वाली है। सौ परसेंट की तो ग्रे मार्केट चल रही है, बट मेरे हिसाब से ये एक सौ बीस परसेंट, एक सौ तीस परसेंट ऊपर भी लिस्ट हो जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बाकी जैसे मैंने कहा दो आज आईपीओ लिस्ट हुए एसएमई के, जिसका नाम था A M I C forgings, almost ninety percent. याद रखिएगा बीएसई पे कोई भी आईपीओ नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा ऊपर लिस्ट नहीं हो सकता है, इसलिए नब्बे परसेंट लिस्ट हुआ। बाकी एक सौ सात परसेंट की ग्रे मार्केट चल रही थी। ग्रे मार्केट क्यों बढ़ा दी हमको तो समझ नहीं आया, क्योंकि नब्बे परसेंट से ऊपर कोई इशू लिस्ट हो ही नहीं सकता है। बाकी अगला था दीपक केमटेक्स, ये भी बीएसई का था, तो ये भी नब्बे परसेंट से ऊपर लिस्ट नहीं हो सकता था, तो यहाँ पर भी एग्जैक्ट नब्बे परसेंट मिल गए, और बल्कि ग्रे मार्केट नाइन्टी थ्री परसेंट थी। बट याद रखिए जैसे मैंने आपको बताया कि उसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो नो डाउट इन दोनों की अच्छी अच्छी लिस्टिंग हुई, अच्छी नहीं धमाकेदार लिस्टिंग हुई, ऑलमोस्ट पैसा डबल हो गया आपका। तो जिनके पास भी आया उन सबको कंग्रेचुलेशन। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.